वेल्कम टू आरो चैनल तो गाइज जैसा कि आप लोगों ने लास्ट क्लास या फिर लास्ट प्रैक्टिकल वीडियों आपने देखा था कि हमने आप लोग के स्टेर के स्वाइरिंग करके दिखाया था यहाँ पे हमने दो जो है two-way switch लेकरके मतलब एक फ्लोर का यहाँ पे आप लोगों में बताया था कि कैसे आप ground floor और यहाँ first floor के बीच जो है two-way switch लगा के बीच के सेडियों को आप lighted कर सकते हैं अब देखिए एक सिस्टम हम लोग यहां पर यह कर रहे हैं कि हमने क्या किया है कि तीन जगहों से अगर इस बल्ब को भी ऑपरेट किया जाए तो उसका कुछ कनेक्शन इस तरह से होगा जहां कि हम लोग एक इंटरमीडियर स्विच ले लेंगे और दो यहां टूवे स्विच लेंगे अब क्या है एक तरह का सीन समझ लेजे फर्सट फ्रोर सकेंड फ्र्ड फ्र्ड फ्रॉर अब बीच में अगर आप बल्ब लगा देते हैं सीडियों में चाड़ने के लिए तो ऐसा भी होगा कि जो थर्ड फ्रॉर में जो आदमी है वो चाहेंगे इस बल्ब को तेर्प करना सामके टाइम में यहां पर यह तो सब ही लोग क्या कर सकते है इस बल्ब को सेम तीन जगह से उपरेट करना तो इस प्रैक्टिकल में हम लोग यही देखने वाले हैं एक इंटर्मिडेड सुइच यहां पर जूर्ट पड़ेड कि हमने इसमें यूज नहीं किया दो जो है two-way switch को ही intermediate बना लिया है और यहां पर दो जो है two-way switch है चलिए अब इसको हम लोग practically आपको करके दिखाते है connection diagram बिल्कुल इस तरह से है जो कि यह phase जो है यह चल जागा two-way switch के middle portion में चल जागा यहां पर हमने जो है two-way switch को ले करके यहां पर इसको intermediate switch बना लिया है और यहां पर एक two-way switch है यहां पर एक two-way switch है अब इन तीन पॉइंट से मतलब यह हमारा first floor हो गया यह second floor हो गया अब इस जगह से हम इस बल्ब को क्या करेंगे देखिएगा अलग लग जगों से इसको operate करें फ्लोर में जब हम लोग जाएंगे तो यह हम आउन करके जाएंगे उसके बाद देखिए यहां पर फर्स्ट फ्लोर में हमारा काम हो चुका है तो आप क्या करेंगे इन दोनों को एक साथ काम करना है क्योंकि यहां पर हम लोग इंटर्मिलिटर स्विच नहीं लिए है तो एस स्वीज से भी उपरेट कर सकते है यहां पर यह करेंगे तो यह क्या हो गया हो गया थ हिृण लेकिन बनाहिए मतलब एक साथ को प्रेस करना पड़े एद्यान रखियेंगा ऐसे intermediate switch भी आता है आपके सिंगल switch डाल सकते हैं बट यहाँ पे नहीं था इस पज़े से हमने यहाँ पे 2-way switch यूज किया है यहाँ देख लिजे फर्स फ्लोर से भी इसको हम on-off कर सकते हैं तो यह हमारा advantage इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ पे अगर आप यहाँ पे तीन फ्लोर में इन तीन switch को हमने लगा दिया है और एक single bulb को अगर हम studio में लगा देते हैं तो हर फ्लोर के लड़के हर फ्लोर के जो ल यहाँ नहीं रहा second floor वाले करना चाहते तो यह कर देंगे या फिर third floor वाले भी इसको operate कर सकते हैं तो हमने क्या देखा इस practical में कि एक ही बल्ब का हमने यूज किया है और तीन अलग अलग जगहों से हम इस चीज़ को operate किया है simply आपको जो connection diagram जो बताया गया था उसके accordingly आप इ लिए इस तरह की वीडियो इस तरह की जनकारी पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा तो धन्यबाद अफस्री का वीडियो में पने रहने के लिए